तो दोस्तो फाइनली भारत के चंद्रियान 3 ने कर दिखाया 2019 की नाकामी के बाद भी हमारे इसरो के वेग्यानिक टूटे नहीं ये हमारे वेग्यानिकों की कड़ी मेहनत और लगन का ही नतीजा है कि जो 2019 में नहीं हो पाया वो 2023 में हो गया भारत रश्या, चाइना और अमेरिका के बाद चांद उपर उतरने वाला चौथा देश बन चुका है और तो और चांद के साउथ पोल रिजिन में उतरने वाला भारत पहला देश है एक बार फिर से आप सभी को बदाही हो अब आप इस मोमेंट को एंजॉय करें जी हां अगर अगर थिर से ध्यान से देखें तो आल्टीट्ट्ट पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगवग लगवग एक सो पैठीस मीटर की उचाहिपे हैं अभी आप यह देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगवक्स पाई सट मीटर के आसपास बची हुई है करेंटली अनली टू इंजिन आप यह दिए अभी आप यह दिए अभी आप यह दिए लाइंडर की वेगवान को किया जा रहा है और हम अब लगवक्पचास मीटर से भी कम आचुके हैं we can see the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji who is here to encourage us and he is critically looking at the visuals jiha aap apni screen pe dek sakte hai ki hum power lander module people are applauding let us all wait to hear from the Secretary Department of Space and Chairman Isro Shri S. Somnath lander module पूरी तरह से safely और softly चंद्रमा के सतह पे land हो चुका है यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के बहुत ही ऑंदा थाओ बहुत ही ओंदा थाओ आप अपने इस्टोप मुनिटी थाओ प्रवेशन